Hey guys, welcome back to the course of MSBT Next Icon. आज हमारी microprocessor की सिक्स्थ लेक्चर है। आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं instruction sets के बारे में। बट इससे पहले अगर आपने हमारे पहले के लेक्चर्स को नहीं देखा, सबसे पहले वो जाकर देखो ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो। वन से लेकर फिफ्थ लेक्चर को पहले जाकर देखो, देन सिक्स लेक्चर को आप देखना तो आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में अच्छे से आएंगी। ठीक है, हम इंस्ट्रक्शन सेट की बात करते हैं कि इंस्ट्रक्शन सेट्स होता क्या। उससे पहले हम बात करते हैं इंस्ट्रक्शंस के बारे में कि इंस्ट्रक्शन सेट से पहले इंस्ट्रक्शन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमें। तो इंस्ट्रक्शन बेसिकली एक प्रोग्राम होता है, एक लाइन ऑफ कोड होता है। इंस्ट्रक्शंस आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज मत हो, बहुत जगह पे आप जाओगे इंटरनेट पे बहुत सारी चीज़ें लिखेंगी, बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड डेफिनेशंस लिखी होती है। बट यहाँ पे इस चैनल पे मैं आपको ईजी लैंग्वेज में इसलिए बताता हूँ ताकि आपको कंप्यूटर का साइंस के स्टूडेंट हो तो आपको चीज़ें ईजिली लैंग्वेज में समझ में आए। ठीक है, इंस्ट्रक्शन का सिंपल मतलब होता है कोडिंग, मतलब programming, कि आपने एक लाइन ऑफ कोड लिखा, आपने उसको बोला इंस्ट्रक्शन। ठीक है, कि आपने कंप्यूटर को, अपने प्रोग्राम को, अपने प्रोसेसर को आपने एक इंस्ट्रक्शन दिया है कि भैया ऐसे ऐसे परफॉर्म करो आप। ठीक है, अब हम instruction sets की बात करते हैं तो इंस्ट्रक्शन सेट क्या होता है कि हम डिफरेंट डिफरेंट जो चीज़ें यूज़ करते हैं इंस्ट्रक्शन बनाने में, उसको हम लोग बोलते हैं इंस्ट्रक्शन का सेट्स। ठीक है, इंस्ट्रक्शन के ऑब्जेक्ट्स, इंस्ट्रक्शन के कंपोनेंट, आप इसको कुछ भी बोल सकते हो क्योंकि सबका मतलब सेम होता है कि जो भी इंस्ट्रक्शन बनाने में हमें जो चीज़ों को यूज़ किया है ना, उसको हम लोग बोलेंगे इंस्ट्रक्शन सेट्स। ओके, तो an instruction of a computer is a command given to the computer to perform a specified operation on a given data. In a microprocessor, the instruction set is the collection of instructions that the microprocessor is designed to execute. Collection of micro instructions होता है कि आपने कौन सा इंस्ट्रक्शन दिया है, बेसिकली कौन सा कोड दिया है, कौन सी ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए आपने अपने कोड को लिखा है, उसको हम लोग बोलेंगे इंस्ट्रक्शन सेट्स। ठीक है, the programmer writes a program in assembly language using these instructions. इन सारे इंस्ट्रक्शंस का यूज करके हम एक assembly language programming लिखते हैं। अब ठीक है, अब वो कौन से इंस्ट्रक्शन होते हैं, किस टाइप के इंस्ट्रक्शन होते हैं, वो आज हम देखने वाले हैं। जैसे आप C language, C plus plus, Java में कोडिंग करते हो तो आप कितनी सारी चीज़ें यूज़ करते हो, एरे का यूज़ करते हो, स्ट्रिंग का यूज़ करते हो, कभी कभी आप पॉइंटर्स का यूज़ करते हो। ठीक है, ये सारी चीज़ों का हम यूज़ करते हो। वैसे ही सेम assembly language programming में होती है। ठीक है, बस चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट होती है क्योंकि हम यहाँ पे चिप लेवल programming करते हैं। ठीक है, यहाँ पे टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शन की अगर बात करें, 8086 microprocessor में हम लगभग सात से आठ तरह के इंस्ट्रक्शन सेट्स के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहला data transfer instruction, arithmetic instruction, bit manipulation instruction, string instruction, program execution transfer instruction, processor control instructions, iteration control instructions and interrupt instructions. ठीक है, इन सब इंस्ट्रक्शंस के बारे में हम लोग सेपरेटली देखते हैं कि क्या क्या एग्जांपल्स होते हैं और क्या क्या काम होता है इनका। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि इन आठ तरीके के इंस्ट्रक्शन सेट्स होते हैं हमारे microprocessor 8086 में। अब क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं कि आपको एग्जांपल दे देगा, सपोज करो मूव का, एम ओ वी मूव का दे देगा, और आपसे पूछा जाएगा कि ये कौन से इंस्ट्रक्शन सेट में आता है। तो आपको ये याद रखना है कि मूव कौन से इंस्ट्रक्शन सेट में आता है, मूव कीवर्ड।
ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एक करके कि कौन सा पहला, सबसे पहला आता है डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन। आपको वर्ड से समझ में आता है कि डेटा ट्रांसफर का मतलब क्या होता है कि हम एक डेटा को ट्रांसफर करें एक जगह से दूसरे जगह, ठीक है, मतलब सोर्स से डेस्टिनेशन पे। तो these instructions are used to transfer the data from the source to the destination operand. इसको हम लोग बोलते हैं डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन। अब इसके अंदर कुछ चीज़ें होती है जैसे मूव। सबसे पहला कीवर्ड होता है मूव। हमने programming में देखा भी था addition of two BCD numbers में कि हमने मूव का यूज़ किया था, move A L comma five hundred H या फिर फाइव थाउजेंड एच। मतलब क्या था कि हमने फाइव थाउजेंड एच का जो एड्रेस था वहां से हमने ए एल रजिस्टर में अपने डेटा को मूव किया था। तो move is use to copy the byte और word from the provided source to the provided destination. मतलब ये क्या करता है, आपके डेटा को कॉपी करके डेस्टिनेशन पे डालता है, सोर्स से कॉपी करके डेस्टिनेशन पे डालता है, इसको हम लोग बोलते हैं मूव कीवर्ड। उसके बाद पी पुश। पी पुश का मतलब use to put a word at the top of stack. अगर स्टैक के टॉप में डालना तो पी पुश का यूज करोगे आप। देन पॉप का use to get a word from the top, top of stack से अगर एक वर्ड निकालना है तो आप पॉप का यूज करते हो। Then push A use to put all the registers into the stack. अगर आपको एक साथ सारे रजिस्टर्स को डालना तो पुश ए। मैंने यहाँ पे पूरा इंस्ट्रक्शंस मेंशन नहीं किया है, यहाँ पे मैंने तीन चार इंस्ट्रक्शंस मेंशन किया है, तो आप इन तीन चार इंस्ट्रक्शंस को फॉलो अप कर सकते हो। मैंने नोट्स में ऑलरेडी सारे इंस्ट्रक्शंस को डाले तो आप वहाँ से सारे नोट्स को यूज़ कर सकते हो। बट जो मेजर इंस्ट्रक्शंस होते हैं, जो सबसे ज़्यादा यूजफुल होते हैं, वो यही सारे होते हैं, ठीक है। आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। आपको बस यही ध्यान में रखना है कि ऐसा कौन सा इंस्ट्रक्शन जिसमें डेटा मूव हो रहा है, ठीक है। सपोज करो आपको ये नहीं पता कि पुप, पॉप, पुश और पॉप क्या होता है, बट आपको ये ध्यान में रखना है कि पुश का मतलब क्या होता है, हम डेटा को पुश करते हैं, इन करते हैं। पॉप का क्या होता है, डेटा को निकालते हैं। दोनों की सिचुएशन में डेटा ट्रांसफर हो रहा है, तो ये किस में आएगा, डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन में आएगा, ठीक है। इसके बाद हमारा अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन, सबको पता है अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन क्या करता है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सब। उसमें कौन कौन से कीवर्ड होते हैं, ऐड सबसे पहले, use to add the provided byte, हम नॉर्मली ऐड करते हैं यहाँ पे। देन एडीसी, एडीसी मतलब use to add with carry, जब कैरी जनरेट होगा तो हम एडीसी का यूज करेंगे। INC use to increment the provided bit, अगर हमें इंक्रीमेंट करना तो हम आईएनसी का यूज करेंगे। ट्रिपल ए मतलब हमें अगर आस्की, आस्की डिवीजन करना तो हम उसमें एडजस्ट करते हैं आस्की वैल्यूज को। डीए का मतलब डेसिमल एडजस्ट, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। इसके बाद आता है हमारा bit manipulation instruction. These instructions are used to perform operations where data bits are involved, like logical shifting, ये सब जब हम करते हैं तो हम यहाँ पे करते हैं। लॉजिकल में सबसे कॉमन कौन सा है, एंड और नॉट। आपको चीज़ें याद रखनी कि बिट मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शन में हमारा एंड और नॉट होता है, जो हमारे लॉजिकल ऑपरेशन में हेल्प करता है। नॉट का मतलब होता है use to invert each byte और ऑफ ए बाइट और ए वर्ड। मतलब क्या होता है यहाँ पे कि आपके सारे बिट्स को इन्वर्ट करेगा। इन्वर्ट का मतलब क्या होता है, बेसिकली उल्टा करना, ठीक है। एंड का मतलब use for adding each bit in a byte word with the corresponding bit another byte और वर्ड। एंड का मतलब कि आपके बाइट, जो भी आपका बिट होगा, एक, एक बाइट या एक वर्ड का जो बिट है उसको दूसरे बाइट या दूसरे वर्ड के साथ ऐड करेगा, उसको हम लोग बोलेंगे एंड ऑपरेशन। देन उसके बाद और use to multiply each bit in a word, जैसे एडिशन के लिए हम क्या यूज करते हैं एंड, और मल्टीप्लिकेशन के लिए और का यूज करते हैं। सिंपली इसको याद रखना आप, ठीक है।
इसके बाद हमारा string instruction. String is a group of byte words and their memory is always allocated in sequential order. जैसे कि जावा में होता था string is a group of characters, यहाँ पर होता है string is a group of byte and words, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है हमारे जो ऑपरेशंस होते हैं वो बाइट में होते हैं और वर्ड्स में होते हैं। वर्ड्स मतलब ज़्यादा डेटा, बड़ा डेटा थोड़ा। तो यहाँ पे स्ट्रिंग क्या करता है, string is a group of bytes words and their memory is always allocated in a sequential order. तो जो सबसे पहला इंस्ट्रक्शन सेट होता है यहाँ पे इसको बोलते हैं R E P, use to repeat the given instruction until C X not equals to zero, ठीक है। जब तक सी एक्स हमारा नॉट इक्वल्स टू जीरो होगा तब तक ये इंस्ट्रक्शन रिपीट करते रहेगा। वैसे सेम यहाँ पे दोनों हैं, दोनों का दोनों का काम होता है रिपीट करना, बस यहाँ पे कंडीशंस होते हैं कुछ कि सी एक्स जीरो होना चाहिए, जेड एफ जीरो होना चाहिए, फिर Z F equals to one होना चाहिए। ये सारी कंडीशंस होते हैं यहाँ पे जो आपको फॉलो अप करना होता है, ठीक है। बाकी सब सेम है, चीज़ों सब सेम है। उसके बाद प्रोग्राम एग्जीक्यूशन ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन, मतलब क्या होता है, these instructions are use to transfer the instruction during an execution. अगर आपको एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूशन के दौरान ट्रांसफर करना होता है तो हम इन चीज़ों का यूज़ करते हैं। जैसे call, use to call a procedure and save the return address to the stack. हम अभी, अभी तक हमने प्रोसीजर और मैक्रो नहीं पढ़ा, बट अब जब हम प्रोसीजर और मैक्रो पढ़ेंगे तो हम कॉल का यूज़ करते हैं। वहाँ पे क्या होता है, आप प्रोसीजर को कॉल करते हो और उसके एड्रेस को आप स्टैक में स्टोर करते हो, देन उसका रेट मतलब रिटर्न करते हो आप प्रोसीजर। जैसे हम लोग जावा में लिखते हैं ना रिटर्न जीरो, वैसे यहाँ पे आर ई टी कीवर्ड यूज़ होता है। उसके बाद आता है जी एम पी जंप, जैसे हम लोग वहाँ पे कंटिन्यू पास लिखते थे, यहाँ पे हम जंप लिखते हैं, use to jump to the provided address. अगर आपको एक एड्रेस से दूसरे एड्रेस पर जंप करना तो आप जी एम पी वर्ड का यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद processor control instruction, these instructions are used to control the processor action by setting resetting the flag values. मतलब क्या होता है यहाँ पे कि आप अपने प्रोसेसर को कंट्रोल करो बाय सेटिंग और resetting the flag values. Flag value का मतलब क्या होता है कि आप जो भी पास करो चीज़ों को, या तो आप उसको रोक रहे हो या तो पास करो, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लैग करना, ठीक है। तो जैसे S T C use to set carry flag C F to one, अगर सेट कैरी कैरी फ्लैग को आप वन करना तो आप एस टी सी का यूज़ करते हो। C L C use to clear reset carry flag, अगर आपको कैरी फ्लैग को रिसेट करना, जीरो करना तो आप सी एल सी का यूज़ करते हो। सपोज करो ऐसे याद रखो आप कि अगर आपको कैरी फ्लैग वन करना तो आप एस टी सी यूज़ करोगे, कैरी फ्लैग जीरो करना तो आप सी एल सी यूज़ करोगे। देन अगर use to put complement at the state of carry flag तो आप सी एम सी का यूज़ करोगे, और use to set direction of the direction flag तो आप एस टी डी का यूज़ करोगे, और रिसेट डायरेक्शन फ्लैग का आप सी एल डी का यूज़ करोगे। आप ऐसे याद रखो, पहला दो और आखिरी का दो, ठीक है। अगर आपको कैरी फ्लैग वन करना है तो आप एस टी सी का यूज़ करोगे, टी सी, ठीक है, एस टी सी। और अगर आपको कैरी फ्लैग रिसेट करना है तो आप सी एल सी। देन अगर आपको डायरेक्शन फ्लैग वन करना है तो आप एस टी डी, और अगर डायरेक्शन फ्लैग रिसेट करना है तो C L D, S T C, C L C, S T D and C L D. ये आपको चीज़ें ध्यान में रखनी है, ऐसे ट्रिक है याद करने का, ठीक है। कहता है इटरेशन कंट्रोल इंस्ट्रक्शंस, मतलब जो these instructions are used to execute the given instruction for number of times. जब आपको इटरेशन की बात आती है तो सबको पता है लूप चलता है, तो लूप कीवर्ड होता है यहाँ पे use to loop a group of instructions until the condition satisfied. ये कंडीशन होगा C, C X equals to zero, तो आप नॉर्मल लूप का यूज करोगे। देन हमारा एल लूप ई या फिर लूप जेड का यूज हम कहाँ करते हैं, जब हमारे पास Z F equals to one हो और सी एक्स इक्वल्स टू जीरो हो तो हम लूप ई या फिर लूप जेड का यूज करेंगे।
और लूप एनी या फिर लूप एन जेड का यूज़ करेंगे जब हमारा जेड एफ बी जीरो और सी एक्स बी जीरो। आपको चीज़ें याद रखनी है बस, ठीक है, ऐसे करके। इसके बाद है interrupt, interrupt instruction. These instructions are used to call the interrupt during program execution. जब आपको एग्जीक्यूशन के दौरान इंटरप्ट इंस्ट्रक्शन का यूज़ करना है तो आप इंटरप्ट सेट्स का यूज़ करते हो, जैसे कि I N T use to interrupt the program during execution, आपके प्रोग्राम को इंटरप्ट करेगा और सर्विस को कॉल करता है। In two use to interrupt the program during execution if O F equals to zero, auxiliary flag हम लोग उसको बोलते हैं। ओ एफ का मतलब था ऑक्सिलरी फ्लैग, अगर ये वन है तो आपके रिक्वेस्ट को इंटरप्ट करेगा। और आई रेट मतलब use to return from interrupt, अगर जो आपने रिटर्न, जो आपने रिक्वेस्ट को इंटरप्ट किया है वहाँ से मेन प्रोग्राम में रिटर्न करने के लिए हम आई रेट का यूज़ करते हैं। तो बेसिकली जो मेन फंडा है, जो मेन फोकस है instruction sets का, वो ये है कि हम जब कोई भी इंस्ट्रक्शन बनाते हैं, कोई भी कोडिंग हम करते हैं, उस कोडिंग को करने में जो हमें कीवर्ड्स, जो हमें कंपोनेंट, जो ऑब्जेक्ट्स हमें लगती है, हम उसको बोलते हैं डिफरेंट instruction sets. जो हमने अभी पढ़ा है कि इंटरप्ट में क्या होता है, इटरेशन में क्या होता है, प्रोसेसर में क्या होता है, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में क्या क्या यूज़ करते हैं हम लोग, देन स्ट्रिंग इंस्ट्रक्शन में क्या क्या यूज़ करते हैं, बिट मैनिपुलेशन में क्या यूज़ करते हैं, अर्थमेटिक में क्या यूज़ करते हैं, और बेसिकली उसके बाद हम क्या, एक और हमने क्या देखा था कि हमारे डेटा ट्रांसफर में क्या यूज़ करते हैं। ये सारी चीज़ें आपको अलग programming लैंग्वेज, जैसे आपने की जावा थी, सी, सी प्लस प्लस, पाइथन, सेम वैसे ही है, बस यहाँ पे क्या कीवर्ड्स बदल गए। जैसे आप वहाँ पे आपने ऑलरेडी सी प्लस प्लस पढ़ा है, ठीक है, सी प्लस प्लस में हम कैसे डेटा को ट्रांसफर करते थे, सी इन या सी आउट से। आप सी आउट डाले क्या करते हैं, सी आउट मतलब आप डेटा को एग्जीक्यूट करो, या फिर सी इन का मतलब आप डेटा को अंदर इनपुट ले रहे हो। तो सेम यहाँ पे भी वैसे ही होता है, मूव का मतलब होता है कि आप डेटा को मूव करा रहे हो एक, एक रजिस्टर में दूसरे रजिस्टर से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें सेम programming लैंग्वेज के तरह ही है, आपको बस ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि जो microprocessor की जो programming होती है, assembly language programming, वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है। तो जब आपको चीज़ें समझ में नहीं आती तो आप चीज़ों को याद कर लो, वो ज़्यादा बेटर होता है, ठीक है। इस लेक्चर में इतनी चीज़ें थी, हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और आगे की चीज़ों को डिस्कस करेंगे। आई होप आपकी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर चीज़ें क्लियर हो गई होंगी तो आप नोट्स को पढ़ो और इस लेक्चर्स को बार-बार देखो, स्क्रीनशॉट लेके इसका भी नोट्स बना सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, ठीक है। Thank you so much for watching this video, have a good day.